नमस्कार दोस्तों, तो मैं हूँ डॉक्टर रितेश और आज इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि Shoeing in Horse में, घोड़े में Shoeing कैसे की जाती है। तो एक ये बहुत, जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि घोड़ा यानी कि हॉर्स बहुत एक सेंसिटिव एनिमल है। इसके साथ डील करना बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिवली यहाँ बहुत ज़्यादा जेंटली हमें डील करना पड़ता है। तो Shoeing में दो टाइप की Shoeing होती है, एक तो कोल्ड Shoeing होती है, एक hot shoeing होती है। Hot shoeing में हम जो है गरम करते हैं नाल और उसके बाद यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये hot shoeing में इसमें गरम करके चिपका के, फिर चिपका के उसका साइज़ सेट करना पड़ता है। जितना उसका हूफ है, हूफ कट करके थोड़ा बहुत, उसके बाद उसका साइज़ सेट करके उसको ढंग से सेट करा जाता है। और इस प्रोसेस में कोई छोटी प्रोसेस नहीं है, इसमें थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि गर्म करने का आपके पास साधन होना चाहिए, गर्म करना चाहिए। और ये सिर्फ प्रोफेशनल्स ही कर सकते हैं, हर कोई व्यक्ति इसे परफॉर्म नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हुआ या कुछ भी अगर गलती होती है तो इसमें हॉर्स में बहुत जल्दी लेमनेस यानी कि चलने में प्रॉब्लम या फिर पैर में कोई और भी समस्या आ सकती है। अगर Shoeing गलत करते हैं तो उसके भी दुष्परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो इसे बिल्कुल भी परफॉर्म करने की खुद अकेले कोशिश ना करें। और क्योंकि घोड़ा इतना सेंसिटिव एनिमल है, अगर एक लात मार दे घोड़ा तो बहुत भारी नुकसान हो सकता है आपको भी। तो इसको बड़ी आ, सावधानी से करा जाता है और बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से इसे करा जाता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको पसंद आया होगा ये वीडियो। देख सकते हैं आप किस टाइप से एकदम धीरे से जितना फोर्स से हथौड़ा मारना है उतना ही फोर्स से, और किस किस प्लेस पे नेल्स लगाने हैं, किधर छोड़ने हैं, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है इसमें। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thank you very much. ये थी hot shoeing in Horse. ऐसे ही और अपडेट्स के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये इसकी Shoeing कंप्लीट हो गई, इसे खोल दिया।